हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम कक्षा तीन की hindi की कार्यपत्रिका नंबर पचास ए करेंगे। दिनांक है इसकी 19 अगस्त 2021 और ये आपकी पुनरावृत्ति कार्यपत्रिका है, यानी इस worksheet में हम रिवीजन करेंगे जितना भी हमने अभी तक पढ़ा है। इस worksheet को शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल Mindboostingclasses को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए बच्चों। तो आइए शुरू करते हैं worksheet. नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। आइए बच्चों, आगे कुछ नया सीखने से पहले हम मन करता है कविता को एक बार दोहरा लेते हैं। तो मन करता है कविता, इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। ये चैप्टर, ये पोयम हमारे चैनल पर एनिमेशन में अपलोड कर दी गई है, ज़रूर देखिएगा, जिससे आपको worksheet करने में आसानी रहे। तो आइए, प्रश्न एक है बच्चों, नीचे लिखी इन पंक्तियों को ध्यान से पढ़िए और बताइए कि ये पंक्तियाँ मन करता है कविता की हैं या नहीं। यदि हैं तो इनके आगे सही का निशान लगाइए, अन्यथा गलत का निशान लगाइए। तो मन करता है चिड़िया बनकर चीची चूचू गाना गाऊं, तो ये तो बिल्कुल गलत है, ऐसा तो कविता में था नहीं। मन करता है तितली बनकर दूर दूर उड़ता जाऊं, ये तो था कविता में, ये सही है। मन करता है चरखी लेकर खूब ऊंची पतंग उड़ाऊं, ये नहीं था। पीली लाल ऐसा करके रंगों के नाम थे, है ना, ऊंची नहीं था। तो इस प्रकार से आप पोयम को पढ़ लीजिएगा, मैं इस पोयम की लिंक दे दूंगी आपको डिस्क्रिप्शन में। प्रश्न दो है, नीचे लिखे गद्यांश को बोलकर पढ़ते हैं, वह नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देते हैं। तो चलिए, ये आपका गद्यांश है, पढ़ेंगे हम इसको। आइए। मन करता है सूरज बनकर आसमान में दौड़ लगाऊं, मन करता है चंदा बनकर सब तारों पर अकड़ दिखाऊं, मन करता है बाबा बनकर घर में सब पर धोस जमाऊं, मन करता है पापा बनकर मैं भी अपनी मूछ बढ़ाऊं। तो अब इससे, इसके आधार पर यहाँ आपको प्रश्न पूछे गए हैं आपसे। प्रश्न एक है, घर में तुम पर कौन धोस जमाता है? तो घर में बाबा धोस जमाते हैं। इस तरीके से आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है। प्रश्न दो है, सूरज आसमान में दौड़ क्यों लगाता होगा? तो इसका उत्तर है, देखिए मैं थोड़ा जूम कर देती हूँ जिससे आपको दिख जाए। रोज संसार को प्रकाश मिल सके इसलिए सूरज आसमान में दौड़ लगाता होगा, वरना अगर सूरज ना निकले तो हम पूरी दुनिया तो सूनी हो जाएगी, मतलब अंधेरे से भर जाएगी। प्रश्न तीन है, आपने कई तरह की मूछें देखी होंगी, किन्हीं दो तरह की मूछों का चित्र अपनी कॉपी में बनाइए। तो मूछें देखिए कितनी प्रकार की होती हैं, ये देखो, ये मैंने यहाँ पर आपके लिए फ़ोटोज़ भी लगाए हैं। देखो इस प्रकार की मूछें देखी होंगी आपने, इस प्रकार की देखी होंगी, देखो ये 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 कई प्रकार की मूछें होती हैं। वैसे तो आपसे दो मूछें बनाने के लिए कहा गया है, तो आप इन दोनों को या फिर किन्हीं भी दोनों को जो आपकी मनपसंद हो उनको बना दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न तीन, बच्चों हमारा देश अंग्रेजों से कब आज़ाद हुआ था? नीचे दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। कब हुआ था? 15 अगस्त 1947 को, 20 अगस्त 1947 को, 15 अगस्त 1950 को या 25 जुलाई 1947 को। तो देखिए जुलाई तो एकदम कट जाता है क्योंकि अगस्त में ही हुआ था। अब देखो पंद्रह अगस्त में हुआ था, बीस अगस्त ये ऑप्शन भी कट जाता है। अब पंद्रह अगस्त पंद्रह अगस्त, दोनों पंद्रह अगस्त हैं। अब सन की तरफ़ ध्यान देते हैं, यहाँ नाइनटीन फोर्टी सेवन है, यहाँ नाइनटीन फिफ्टी है, तो नाइनटीन फिफ्टी में नहीं हुआ था, नाइनटीन फोर्टी सेवन में हुआ था। तो ये आपका सही उत्तर हो जाएगा, इस पर आप लोग टिक लगा लेंगे। अगला है सही वर्तनी वाले शब्दों पर गोला लगाकर सही शब्दों को अपनी कॉपी में भी लिखिए। तो देखो सही वर्तनी वाले शब्द, तो पतंग को हम कैसे बोलते हैं, ऐसे या फिर ऐसे? तो यहाँ पर देखो ऐसे बोलते हैं, पतंग को ऐसे लिखते हैं, तो हम इस पर सर्कल लगाएंगे। अब आँख, आँख को हम कैसे लिखते हैं, देखो बच्चों ऐसे लिखते हैं, इस पर हम सर्कल लगा लेंगे। उसके बाद अगला देखो बंदर को हम कैसे लिखते हैं, देखो यहाँ पर आपको दिखा रखे बंदर को कैसे लिखते हैं, बंदर को हम इस प्रकार से लिखते हैं, चंद जो है बिंदु लगाकर लिखते हैं, ठीक है। अगला देखिए मूछ को कैसे लिखते हैं, यहाँ पर देखो यहाँ मूछें लिखी हुई थी ना, इस worksheet में भी लिखा हुआ है, तो कैसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं चंद्र बिंदु लगाकर। तो यहीं आपकी कार्यपत्रिका जो है फिनिश हो जाती है, समाप्त हो जाती है। कैसी लगी बताइए, अच्छी लगी तो लाइक करो, चैनल को करो सब्सक्राइब। Thank you.